चलिए सर, क्वेश्चन नंबर एट, हमारा दो टाइम का डेटा गिवन है, इसमें पढ़ लेते हैं। कहता है ABC motor assemble sell motor vehicle. Assembled का मतलब होता है कि किसी चीज को जोड़ के और फिर बेचना, इसका काम है जोड़ के बेच रहा है। It use at actual costing system in which the cost are calculated on monthly basis, data relating given है। कहता है सर हमारे कुछ मार्च के इंफॉर्मेशन दे रहे हैं और कुछ अप्रैल के इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। ओपनिंग स्टॉक यहाँ पे नहीं है, ओपनिंग स्टॉक आपका यहाँ पे दे रहा है। ठीक है सर। प्रोडक्शन हमारा कहता है कि यहाँ पे अब 500 और 400, सेल्स यहाँ पे 350 और 520, वेरिएबल कॉस्ट आपको दे रखा है। और सर ये सारा का सारा क्या है सर, सारा का सारा यूनिट है। मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट दे रखा है, डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट पर यूनिट दे रखा है। डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट क्या होता है सर, सेलिंग है, ये सेलिंग को ही डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। फिक्स कॉस्ट दे रखा है, मैन्युफैक्चरिंग का दे रखा है, मार्केटिंग का दे रखा है। The selling price of vehicle चौबीस सौ, चौबीस हजार रुपए का बेचते हैं। Prepare income statement of ABC motor March महीने का, वेरिएबल कॉस्ट और एब्जॉर्प्शन, एक्सप्लेन डिफरेंस क्यों आया। ठीक है सर, कर लेते हैं। मैं पहले कर लेता हूं आपका जो डाउट था, साक्षी का डाउट था सर एब्जॉर्प्शन में समझ में नहीं आया, तो बिल्कुल पहले एब्जॉर्प्शन का ही कर लेते हैं हम, सो दैट क्लियर हो जाए। यहाँ पे मेरे हिसाब से थोड़ा सा होना पॉसिबल नहीं है। क्यों सर यहाँ क्यों नहीं होगा? क्योंकि हमारे दो साल के डेटा हैं यहाँ पे, दो साल दो महीने का तो यानी दो बार ही तो करना पड़ेगा। चलिए सर, एक दो, चलिए ये मैं ले रहा हूं मार्च और ये अप्रैल। सबसे पहले क्या लेते हैं सर, सबसे पहले लेते हैं सेल्स, सबसे पहले लेते हैं सेल्स।
सेल्स में कहता है चौबीस हज़ार रुपये का यूनिट है। थोड़ा कैलकुलेशन आप करिएगा, आज मेरे पास इस स्टूडियो में कैलकुलेटर है नहीं, तो आप कैलकुलेशन थोड़ा साथ रखिएगा। कहता है तीन सौ पचास यूनिट, तो आप मुझे बता दीजिए अमाउंट एक बार, चौबीस हज़ार इंटू में तीन सौ पचास क्या होता है इसके लिए, और दूसरे के लिए आप इंटू करेंगे कितने से सर, पाँच सौ बीस से। तो एक बार फटाफट आप अप्रैल का सेल्स बता दीजिए और मार्च का सेल्स बता दीजिए, क्योंकि मैं आपका ही देख के आगे करूँगा। 84 लाख दीपक का कहना है, तो सर 84 लाख। और अप्रैल का क्या है? अप्रैल का आपका है वन करोड़, वन करोड़ ट्वेंटी फोर एट थाउजेंड, ठीक है। तो एक करोड़ चौबीस लाख पूरा ही लिख लें, वन ट्वेंटी फोर अस्सी हज़ार जी, यही आएगा, ठीक है। टोटल भी यही आ जाएगा, eighty four lakh one twenty four eight four time zero है, थोड़ा बाहर जा सकता है। absorption है तो यहाँ पे निकालेंगे अब क्या, प्रोडक्शन कॉस्ट। सर absorption है तो यहाँ निकालेंगे हम अब प्रोडक्शन कॉस्ट। प्रोडक्शन कॉस्ट सर बताइए प्रोडक्शन कॉस्ट क्या होगा। प्रोडक्शन कॉस्ट में हम लेंगे सबसे पहले वेरिएबल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट। अब देखिए यहाँ पे एक शब्द को ध्यान दीजिएगा, कहता है सर मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट जो है ना वो है पर यूनिट, ठीक है, सभी यूनिट में दे रखे हैं। तो मैन्युफैक्चरिंग, तो मैन्युफैक्चरिंग हमारा आएगा एक के लिए आएगा तीन सौ पचास और इनटू में दस हज़ार, और एक के लिए आएगा पाँच सौ बीस और यूनिट तो सेम है पाँच सौ बीस और वो भी दस हज़ार है, तो बदलाव नहीं होगा। तो ये ध्यान रखिएगा, ये मैं बना रहा हूँ अप्रैल महीने के लिए, बस इसको आपने इससे मल्टीप्लाई, आपको बस इसको इससे मल्टीप्लाई कर देना है अप्रैल के लिए, और मार्च के लिए तो इससे और इसकी मल्टीप्लाई करोगे तो सर ये पाँच जीरो आ जाएगा।
पाँच जीरो आ गया, पैंतीस लाख, पाँच सौ बीस तो बावन लाख हो जाएगा ये, पैंतीस लाख पाँच सौ बावन। सर प्रोडक्शन कॉस्ट है तो पाँच सौ, चार सौ, पाँच सौ रुपये है प्रोडक्शन कॉस्ट, बच्चे कह रहे हैं sir manufacturing per unit. Okay जी, मैंने इस सेलिंग से मल्टीप्लाई कर दिया, मेरी गलती है, मुझे इसको किससे करना चाहिए मल्टीप्लाई सर? ये प्रोडक्शन से, प्रोडक्शन का यूनिट तो अलग है। चलिए 500 गुणा में दस हज़ार और एक का आएगा हमारा 520 और इसका भी गुणा में दस हज़ार, नहीं 400, बार बार वहीं ध्यान जा रहा है, 400 इंटू में टेन के, सही कर दिया। चलिए लीजिए, तो सर ये आ जाएगा 50 लाख और ये 40 लाख। सर फिक्स भी यहीं आएगा, फिक्स कॉस्ट सबसे मज़ेदार होता है, टेंशन नहीं। तो 20 लाख 20 लाख मैन्युफैक्चरिंग का, मार्केटिंग वाला तो बाद में लेंगे, इसको बोलेंगे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। सर 50 और 20 70 लाख और ये 60 लाख, ठीक है सर। ऐड कर देंगे ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक और सर लेस कर देंगे क्लोजिंग स्टॉक, है ना। Add opening stock less closing stock. तो ओपनिंग स्टॉक की हम बात करें तो ओपनिंग स्टॉक हमें बिगिनिंग में दे नहीं रखा, मार्च के महीने में है नहीं, ठीक है सर, तो ज़ीरो। अब हम एक काम करते हैं, मार्च का सब कुछ ले लेते हैं। हमारा क्या होता है, सी ओ जी एस यानी sales is equal to opening stock plus production minus closing, यही फॉर्मूला होता है। तो हमने सेल्स किए हैं ना जो, वो करे हैं हमने, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया यूनिट, ये रहा 350, opening stock zero, production question खुद ही बोल रहे हैं सर प्रोडक्शन कितना है, चिल्ला चिल्ला के खुद ही बोल रहे हैं सर प्रोडक्शन हमारे हैं, पहले वाले का प्रोडक्शन है हमारा 500, तो 500 माइनस क्लोजिंग, क्लोजिंग की तो जिक्र नहीं है, तो 500 में से 350 जब माइनस करोगे तो देखो क्या बचा 150। तो आप ऐसे भी समझ जाओगे सर कि यहाँ पे ये जो ओपनिंग है ये पिछली बार का क्लोजिंग रहा होगा, तो क्लोजिंग है हमारा डेढ़ सौ यूनिट, मल्टीप्लाई किससे होगा वो देखना पड़ेगा। मल्टीप्लाई क्लोजिंग के लिए तो वैसे क्या होता है कि पिछली बार का जो बचा होगा स्टॉक वो गया आगे, है ना। हमारा ये जो स्टॉक है, अब यहाँ पे मेथड अप्लाई होता है, बच्चों को इसमें डाउट आ रहा होगा, यहाँ मेथड होगा लीफो या फीफो, इसके दो आंसर्स हो सकते हैं। एक तो सर हम इसका जो बच गया ना स्टॉक इस रेट पे निकाल लें, एक सर ये ओपनिंग है उसके हिसाब से निकालें, तो इस साल का क्लोजिंग बनेगा और वही रेट कहाँ चले जाएगा ओपनिंग में। तो इस साल का क्लोजिंग है तो रेट निकाल लेते हैं एक बार। सर रेट क्या निकलेगा यहाँ पे, सत्तर लाख डिवाइडेड बाय कितने यूनिट है सर, आप देख ही रहे हैं यहाँ का यूनिट कितना दे रखा है आपको, दस हज़ार यूनिट है, तो दस हज़ार, तो एक यूनिट का सत्तर लाख डिवाइडेड बाय दस हज़ार तो कितने आ गए, सत्तर, कितने आ गए सर, एक सौ पचास गिवन है। क्या एक सौ पचास गिवन है बताइए। हाँ ठीक है, उसकी बात कर रहे हैं। सत्तर लाख डिवाइडेड बाय दस हज़ार, तो सत्तर लाख में छः जीरो दो जीरो दो जीरो, ठीक है, ये सात सौ आएगा सर, सात सौ रुपये आएगा। अब इंटू में सात सौ कर दीजिए बस, यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक के लिए सात सौ कर दीजिए, डेढ़ सौ, तो कितने हो जाएंगे ये, दस लाख पचास हजार। एक बार बता दीजिए फटाफट, मेरे हिसाब से कैलकुलेशन ये आ रहा है, आप भी बता दीजिए। दस लाख पचास हजार सर, पाँच सौ यूनिट, हम्म, एक सौ पचास गिवन है, ठीक है, चौदह हजार, ये चौदह हजार आएगा। कह रहे हैं पाँच सौ यूनिट है, ठीक है। मैं भी क्या क्या लेके चल रहा हूँ, दस हजार खर्चा ले लिया था, कुछ तो था दस हजार, अरे गलत हो गया, पाँच सौ और ये चौदह हजार। अब चौदह हजार से मल्टीप्लाई कर दीजिए बस, थोड़ा नीचे ले लेते हैं, डेढ़ सौ, बताइए क्या आ रहा है, मल्टीप्लाई करके बता दीजिए क्या आ रहा है। इक्कीस लाख, ओके, तो सर इक्कीस लाख माइनस होगा, ऊपर वाला है नहीं, और यही इक्कीस लाख अगली बार ओपनिंग बन जाएगा, तो ये प्लस हो जाएगा सर, ये आ जाएगा cost of production, cost of goods sold.
माइनस कर दीजिए सत्तर में से इक्कीस, फोर्टी नाइन लाख, प्लस कर दीजिए एटी वन लाख। यहां तक किसी को डाउट है बताइए। अभी इसका क्लोजिंग निकला नहीं है, निकालना है, ठीक है। इसका क्लोजिंग निकला नहीं है, निकालना है, ये रह गया, रह गया, रह गया, रह गया। तो सर यहाँ पे ये फॉर्मूला लगाते हैं, कहाँ निकालें, थोड़ा छोटा ही करते हैं, जगह बनाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, यही आना है बस, मुझे फॉर्मूला लगाने दो, एक वाइट पे लगाते हैं, सेम फॉर्मूला लगाते हैं। चलो, कितने यूनिट बेचे हैं 520, कितने यूनिट ओपनिंग स्टॉक 150, कितने यूनिट बनाए हैं इसने 400, माइनस क्लोजिंग। तो आप क्लोजिंग निकालिए, कितने यूनिट बनते हैं सर, क्लोजिंग कितने यूनिट बनेंगे, 150 और 400, साढ़े पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ, तो सर 30 यूनिट बन गए क्लोजिंग स्टॉक। तो अगर 30 क्लोजिंग स्टॉक बन गए हैं तो यहाँ पे भी क्लोजिंग का हमें रेट लिखना पड़ेगा। कैसे, 30 इंटू में जो रेट है, रेट कैसे निकाले सर, 60 लाख डिवाइडेड बाय, इसका रेट निकालिए, 60 लाख डिवाइडेड बाय कितने यूनिट है सर प्रोडक्शन, 400, तो 4 से पंद्रह हज़ार रुपये आया, इंटू में पंद्रह हज़ार करिए, तो पंद्रह हज़ार करेंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस। अब माइनस करिए क्या आता है, अब माइनस करिए क्या आ रहा है, पैंतालीस, तीस से पंद्रह पैंतालीस, साढ़े चार लाख होगा ये, साढ़े चार लाख, ठीक है। माइनस करिए साढ़े चार लाख, साढ़े चार लाख माइनस करिए, ये आएगा हमारा छिहत्तर पचास हजार। देखिए यहाँ तक डाउट माइनस करके बताइए, छिहत्तर पचास, यहाँ तक सब बिल्कुल ठीक ठाक चल रहा है। अब हम क्या करेंगे सर, अब हम निकालेंगे, इसमें ऐड करेंगे वापस एडमिन और सेलिंग का, एक तो वीसी ऐड करेंगे और एक एफसी ऐड करेंगे, ठीक है सर। एडमिन का मैंने कहा ना कि ये वाला जो होता है वो सेलिंग का ही होता है, तो तीन हज़ार यूनिट है, तो सर वीसी में आएगा तीन हज़ार, और जितने यूनिट बेचे हैं उस पर, तो यूनिट बेचे हैं सर इसमें तीन सौ पचास, आप बस मुझे टोटल करके बताइए। दूसरे का वीसी आएगा, ये भी तीन हज़ार, और यूनिट है दूसरे का बेचा है पाँच सौ बीस। खर्चा बताइए, साढ़े तीन सौ इंटू में तीन, दस लाख पचास हज़ार। इसका खर्चा बताइए, साढ़े तीन सौ, ये आ जाएगा दस लाख पचास हज़ार, और पाँच सौ बीस तो पाँच तीन पंद्रह। दूसरे का बताइए इंटू करके फटाफट, दूसरे का भी साथ के साथ। ऐसे एफसी मैं लिख लेता हूँ, एफसी तो फिक्स ही है छः लाख। सर दूसरे का है पंद्रह लाख, पंद्रह लाख फिफ्टीन पॉइंट सिक्स ना, पंद्रह लाख साठ हज़ार। मैं बोलता जा रहा हूँ, ना दिखे तो आप समझिए इसको। चलिए सर, ये आएगा टोटल कॉस्ट। कैसे आएगा टोटल कॉस्ट? ये ऐड कर दीजिए ये सारा, और ये सारा भी ऐड कर दीजिए, फटाफट से ऐड करिए। फर्स्ट का मेरा कैलकुलेटर पता नहीं कहाँ चले गया। पहला आएगा पैंसठ लाख पचास हज़ार, पैंसठ लाख पचास हज़ार, ninety eight thousand, ninety eight lakh, TC आएगा ninety eight lakh ten thousand, ten thousand, ठीक है। सर प्रॉफिट निकालना आसान है जी sir, profit sales minus TC, तो आप चौरासी लाख में से ये माइनस कर दीजिए, अट्ठानवे में से माइनस कर दीजिए, बताइए फटाफट। तो सर आ जाएगा अट्ठारह लाख पचास हज़ार, अठारह लाख पचास हज़ार, और दूसरे का बताइए जल्दी, छब्बीस लाख सत्तर हज़ार। अब साक्षी आपका शायद इसमें कहाँ डाउट था एक बार देखिए। दूसरा मार्जिनल वेरिएबल भी बनाना है, अभी बना लेंगे। छब्बीस लाख सत्तर हज़ार, क्लियर है ये? क्लियर? अब दूसरा बनाना है ना हमें, इसमें कौन से वाला बनाना है सर? मार्जिनल। इसमें हमें बनाना है मार्जिनल, तो मार्जिनल कहाँ बनाते हैं? नेक्स्ट पेज पे ही बन पाएगा सर। चलिए अब ये थोड़ा सा फटाफट बन जाएगा।
एक दो, मार्जिनल, मार्जिनल कह रहे हैं कि sir why did we include distribution cost. Distribution selling का पार्ट होता है साक्षी, तो इसलिए वहाँ अब मार्जिनल का भी कर लेते हैं फटाफट से। सर सेल्स पीछे से ले लेते हैं ना, एटी फोर, 84 लाख, और सर ये वाला था हमारा 12 लाख, एक करोड़ चौबीस लाख अस्सी हज़ार। ये मार्च है, ये अप्रैल है, ये आ गया हमारा सेल्स 84 लाख। चलिए सर अगले पॉइंट पे आ जाते हैं हम, वेरिएबल कॉस्ट। वेरिएबल कॉस्ट में क्या है हमारा सर? वेरिएबल कॉस्ट में हमारा वेरिएबल कॉस्ट ही दे रखा है, manufacturing cost. Sir manufacturing cost में क्या आएगा? मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट जो है 50 और 40 सेम ही रहना है ये, तो यही आ जाएगा cost of production, that is 50 lakh और 40 लाख। लेस कर दो, पहले ऐड कर देते हैं, ऐड ओपनिंग स्टॉक और लेस क्लोजिंग स्टॉक। यहाँ पे 150 यूनिट है तो यहाँ पे क्लोजिंग बनेगा 150 यूनिट। सर रेट आएगा हमारा 50 लाख डिवाइडेड बाय कितने यूनिट थे सर? 500, तो आ गया 10,000। तो सर ये आ जाता है हमारा 15 लाख रुपए, और इस साइड ओपनिंग चला जाएगा 15 लाख। क्लोजिंग इसका हम निकाले तो कितने यूनिट था सर? देखिए आप, क्लोजिंग में था यहाँ पे आपका 40, ये 400 है, तो क्लोजिंग की हम बात करें तो तीस यूनिट थे सिर्फ, और रेट देख लेते हैं कितना आता है हमारा। तो सर थर्टी यूनिट है तो forty lakh divided by forty lakh divided by forty four hundred, तो यानी ये भी सेम आ गया इनटू में थर्टी। सर ये आ जाएगा हमारा तीन लाख। एक बार चेक करते जाइएगा और निकाल लीजिए cost of goods sold, cost of goods sold निकालिए फटाफट। मेरा आ गया पैंतीस लाख, इसका आ जाएगा तीन बारह, फिफ्टी टू लाख। देखिए यहाँ तक ठीक है, टोटल पैंतीस लाख बावन हज़ार। सी ओ जी एस वो कह रहे हैं पैंतीस और बावन, ठीक है, फिफ्टी टू तक तो निकाल लिया। ऐड कर देंगे हम यहाँ पे variable distribution. Sir variable distribution की बात करें तो दोनों जगह चेंज तो होना नहीं है, तो वेरिएबल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें दस पचास और पंद्रह साठ, दस लाख पचास हज़ार, पंद्रह लाख साठ हज़ार, ये आ जाएगा टोटल वेरिएबल। सर पैंतीस तो ये आ जाएगा हमारा पैंतालीस लाख पचास हज़ार, बावन तो आ जाएगा ये हमारा सड़सठ लाख साठ हज़ार, सड़सठ लाख साठ हज़ार। चलो बता दिया बच्चों ने तो सड़सठ साठ, ठीक है सर। अब इसमें क्या करेंगे हम, निकाल लेते हैं हम कंट्रीब्यूशन। सर कंट्रीब्यूशन निकाल लेते हैं। कंट्रीब्यूशन क्या होता है, सेल्स माइनस में वीसी, चौरासी में से माइनस करिए, बताइए फटाफट कंट्रीब्यूशन, और यहाँ से फिर लास्ट में लेस कर देंगे फिक्स कॉस्ट। सर दोनों फिक्स कॉस्ट को लेस कर देंगे, टीवीसी। आगे बताइए क्या आएगा इसका टोटल। मैं इतने निकाल लेता हूँ एफसी। सर एफसी है छब्बीस लाख, छब्बीस लाख, दोनों का ही ले लिया मैंने, इकट्ठा ले रहा हूँ एफसी, छब्बीस लाख और छब्बीस लाख। बस आप मुझे कंट्रीब्यूशन बता दीजिए ताकि माइनस करके निकाल पाए। सत्तावन लाख बीस हज़ार। विकास ने कहा सर सत्तावन लाख, अलग अलग आंसर आ रहे हैं। गौरव का अड़तीस लाख पचास हज़ार। मुझे पहले आप ये बताइए कंट्रीब्यूशन क्या होगा, पैंतालीस माइनस में एटी फोर, सत्तावन बीस।
और इसका कंट्रीब्यूशन क्या हो जाएगा हमारा? अच्छा सत्तावन बीस दूसरे का है, अड़तीस पचास आएगा इसका, अड़तीस पचास, ठीक है सर, ये है अड़तीस पचास, ये है हमारा सत्तावन बीस, ये माइनस करिए, that is become profit, profit तो नेट प्रॉफिट आ जाएगा हमारा बारह पचास इकतीस बीस पचास। चलिए जी हो गया, कोई डाउट? क्लियर है ये वाला क्वेश्चन?